जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Hp General Knowledge 53 के इस वीडियो लेक्चर में। तो हम आज हुए एग्जाम tehsil welfare officer की जो आंसर कीज़ हैं वो डिस्कस कर रहे हैं। दूसरी नंबर की वीडियो जिसमें 50 से 100 नंबर तक के क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस किए जा चुके हैं। अब हम नंबर एक से जो है वो आंसर देखेंगे। इसमें पहला प्रश्न जो है उसमें पूछा गया है, भारत के सिंचित अंचलों में भूमि चिरायता निम्न कारणों से खारा हो रही है। तो ये किन कारणों से हो रही है? इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि ये ओवर इरिगेशन, अधिक सिंचाई का उपयोग करने से ये खारा हो रही है। अगला प्रश्न है, इसमें जो पूछा गया है, बर्फीला तूफान किस प्रकार के प्राकृतिक खतरों के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि ये वायुमंडलीय खतरों के अंतर्गत आता है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमालय के किस भाग में हम करेवा पाते हैं? तो ये कश्मीर हिमालय में ये पाए जाते हैं। ऑप्शन सी जो है वो सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, निम्न में से कौन सी नदी एक दरार घाटी में बहती है, रिफ्ट वैली में बहती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि यह नर्मदा नदी है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, ट्रॉपिक कैंसर यानी कि कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि ये उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, भारत का पूर्वी देशांतर कितना है? तो ये जो है सतानवे डिग्री पच्चीस सेकंड है। ऑप्शन ए जो है वो सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, पश्चिमी घाट की पश्चिमी ढलानों को भौगोलिक वर्षा क्यों होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून की ढलान का सामना करने के कारण ये होती है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, टेक्टोनिक गतिविधि के कारण कौन सी झील का निर्माण हुआ है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि वुलर झील का निर्माण जो है वो टेक्टोनिक गतिविधि के कारण हुआ है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, भारत का सबसे आर्द्र क्षेत्र कौन सा है, सबसे ह्यूमिड रीजन कौन सा है? तो नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र यानी कि उत्तर पूर्वी जो भारत और तटीय क्षेत्र है, पश्चिमी तट क्षेत्र है, वो सबसे ह्यूमिड रीजन है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, निम्न में से कौन सा भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था? तो ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो था वो भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, स्थानीय आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए बुनियादी सेवाओं को बढ़ाना और अच्छी तरह से योजनाबद्ध रूर्बन क्लस्टर बनाना ग्रामीण विकास मंत्रालय सरकार भारत ने कितने समूहों को हिमाचल प्रदेश के लिए स्वीकृत किया है? तो ये किया है छह को किया है। ऑप्शन बी सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करती है? तो ये किन्नौर के पास एक जगह है, सिपकी दर्रा है, वहां पर ये एंटर करती है। ऑप्शन सी सही जवाब होगा।
अगले प्रश्न में पूछा गया है, कमेरी या चोली जोजी, चदरू, कमरबंद, चलन या सुथन और घास या पुआल से बना जूता वो हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति द्वारा ये पाया जाता है, किस जनजाति की ये पोशाक है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि ये पंगवाल जो पंगी की जनजाति है उसका ये पोशाक है। अगला प्रश्न है, इसमें सही संयोजन का मेल करना है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन डी बाक्यांग नृत्य। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश की सबसे प्राचीन कला और वास्तुकला क्या है? तो हिमाचल प्रदेश की जो सबसे प्राचीन कला है वो खस स्टाइल की कला है। ऑप्शन सी जो है वो इसका सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, इसमें पूछा गया है निम्न में से किस पेंटिंग स्कूल को राजा उदय सिंह के शासनकाल में पहली बार जो है वो शाही संरक्षण मिला था? तो ये मिला था चंबा पेंटिंग को मिला था। ऑप्शन सी जो है इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले ने पूरे देश में सबसे अधिक बाल लिंगानुपात दर्ज किया गया था? तो ये किया था लाहौल स्पीति ने किया था। ऑप्शन डी जो है वो सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश पशुपालन विभाग निम्न में से किस कुक्कड़ प्रजाति की उन्नत नस्ल को प्रदेश में लेकर आया है? तो ये उस नस्ल का जो नाम है वो रोम्बुलेट है। ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न में जो गलत संयोजन है, गलत मिलान है, उसका आ, सही उत्तर ढूंढना है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी। अगले प्रश्न में पूछा गया है, इसमें पूछा गया है शिमला पास्ट एंड प्रेजेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं कॉलिन रोजर हैं। ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगले में फिर से सूचियों का मिलान करना है और सही जो कोड है वो चुनना है। तो इसका जो रोथनी कैसल है पहला ऑप्शन, रोथनी कैसल जो है वो ऑप्शन सी यानी कि ए ओ ह्यूम का घर था। ऑप्शन टू कालका शिमला रेलवे का जो इंजीनियर थे ए एच एच एस हरिंगटन थे। मेमर्स वेरेंट एंड कंपनी जो पुराना शिमला बैंक के पास थी। तो क्राइस्ट चर्च जो जे टी डब्ल्यू द्वारा बनाया गया था। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ए, यानी ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि फर्स्ट का जो मिलान है वो सी से है, सेकंड का ए से है, थर्ड का ई से है और फोर्थ का जो है वो बी से है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, सन 1857 के विद्रोह के दौरान दी गई सेवाओं के लिए निम्न में से सिरमौर के किस राज्य को ब्रिटिश सरकार ने एक बहुमूल्य पोशाक और सात तोहफों की सलामी से सुशोभित किया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, सिरमौर सिरमौर के राजा जो शमशेर प्रकाश हैं उनको सात तोपों की सलामी जो थी वो दी गई थी। अगले प्रश्न में पूछा गया किसने प्रादेशिक परिषद का नेतृत्व किया जिसका गठन 15 अगस्त 1957 को किया गया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी करम सिंह ठाकुर।
अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश देश में state wide area network launch करने के लिए कौन से नंबर का राज्य बना है? तो ये पहले नंबर का राज्य बना है, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, H R M N ninety nine is a variety of which type of the following developed by a progressive farmer of Himachal Pradesh. तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ई, यानी कि यह आम की एक नस्ल है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, yak breeding research training centre कहाँ पर है? तो ये लोसर में है, जो कि लाहौल स्पीति में है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, कौन से hydro electric power project Delhi के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए पेयजल आपूर्ति योजना के रूप में कल्पना की गई थी? तो ये की गई थी Renuka dam hydro electric project की की गई थी। अगले प्रश्न में पूछा गया है, कृषि जनगणना 2011 10-11 के अनुसार कुल भूसंपत्ति का कितने प्रतिशत जो है वो छोटे और सीमांत किसानों के पास है? तो ये जो है 87.95% जो है वो छोटे और सीमांत किसानों के पास है। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश के निम्न में से किन स्थानों पर अंगोरा खरगोश संवर्धनों को खरगोश प्रदान करने के लिए अंगोरा खरगोश फार्म जो है वो कार्यरत हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि कंडवाड़ी कांगड़ा में और नगवाई मंडी में ये अंगोरा खरगोश प्रजनन फार्म जो है वो कार्यरत हैं। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, भारत सरकार ने हिमाचल प्रदेश को एक गोजातीय प्रजनन राष्ट्रीय परियोजना की मंजूरी दी है, परियोजना की केंद्रीय सहायता का पैटर्न क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि 100% है। अगले प्रश्न में पूछा गया Himachal Pradesh forest ecosystem climate proofing project, जिसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो के एफ डब्ल्यू है और ये जर्मनी में एक बैंक है, वो हिमाचल प्रदेश राज्य के किन जिलों में ये लागू किया गया है? तो ये किया गया है कांगड़ा और चंबा में ये लागू किया गया है। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है ग्राम पंचायत घर के निर्माण, मरम्मत और उन्नयन के लिए 2.5 करोड़ की राशि जो हो वो आवंटित की गई है, जिसमें 5 लाख प्रति पंचायत को दी गई है। तो ये किस योजना के तहत 50 ग्राम पंचायतों के लिए जो है वो जारी हुई है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत ये आवंटित की गई है। अगले प्रश्न में पूछा गया है निम्न में से कौन सा मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन 1100 का मुख्य घटक नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर है होगा वो होगा ऑप्शन डी, यानी कि कौशल वृद्धि प्रशिक्षण और नियुक्ति प्रदान करना इसका जो मुख्य घटक नहीं है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है बेटी है अनमोल के बारे में क्या सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि सिर्फ एक और दो ही इसमें सही है, क्योंकि ये योजना उन लड़कियों के लिए है जो गरीबी रेखा से नीचे की श्रेणी से संबंधित है। एकल परिवार की बालिकाएं, दो बालिकाएं योजना का लाभ ले सकती हैं। इस योजना के तहत जो उच्च शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए 15,000 रुपए की छात्रवृत्ति नहीं दी जाती है।
अगले प्रश्न में पूछा गया है निम्न में से कौन सा कथन हिमाचल प्रदेश की सौर सिंचाई योजना के बारे में सही है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ए यानी कि ऑप्शन सी यानी कि पहला और तीसरा ऑप्शन जो है इसमें सही है। अगले प्रश्न में पूछा गया है निम्न में से कौन से कथन मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना के बारे में सही है? तो इसका जो सही उत्तर है होगा वो भी ऑप्शन ए है, यानी कि एक और दो दोनों सही है। ये वित्तीय वर्ष में 120 दिनों की गारंटी ये रोजगार प्रदान करने शहरी परिवारों को आजीविका सुरक्षित सुनिश्चित करेगा। पंजीकरण के 15 दिनों के भीतर पात्र लाभार्थियों को जो है वो रोजगार प्रदान किया जाएगा। तो दोनों इसमें सही है। अगले प्रश्न में पूछा गया है अटल स्कूल वर्दी योजना के बारे में क्या सही है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन सी, क्योंकि ये जो है वो पहली से बारहवीं तक सभी छात्रों को एक वर्ष में स्कूल वर्दी जो है वो मुफ्त मिलती है और इस योजना का उद्देश्य कक्षा में छात्रों के बीच एकरूपता लाना है। जबकि जो ऑप्शन दो है पहली से बारहवीं कक्षा के सभी छात्रों को एक साल में दो यूनिफॉर्म के अलावा स्कूल बैग भी मिलते हैं, तो ये नहीं मिलते हैं। ये पहली, तीसरी, पांचवी और नौवीं कक्षा को स्कूल बैग इसमें दिए जाते हैं। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है इसमें पूछा गया है हिमाचल स्वास्थ्य सेवा योजना हिमकेयर के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो भी ऑप्शन ए यानी कि एक और दो जो है वो दोनों सही हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है इसमें पूछा गया है निम्न में कौन सा कथन जो है हिमाचल प्रदेश की पंचवटी योजना के बारे में सही है? तो ये जो है वो सरकार ग्रामीण क्षेत्रों के वरिष्ठ नागरिकों के लिए आवश्यक सुविधाओं के साथ हर विकास खंड में पार्क और उद्यान विकसित कर रही है। पार्कों और उद्यानों को मनरेगा, स्वच्छ भारत मिशन और चौदहवें वित्त आयोग के अभिसरण के साथ न्यूनतम एक बीघा की समतल भूमि पर विकसित किया जा रहा है। जो कि तीसरा ऑप्शन है इसमें पूछा बोला गया है कि हिमाचल प्रदेश लोक निर्माण विभाग इस योजना को लागू करेगा, तो इसको ये लागू नहीं करेगा। पंचायत इस पंच, पंचायत जो है वो मनरेगा के द्वारा इसको बना रही है। ऑप्शन ए जो है सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है which of the following statement are correct about एक बूटा बेटी के नाम। एक बूटा बेटी के नाम जो स्कीम है इसके तहत कौन सी जो निम्न में से ऑप्शन है वो कौन से सही है? तो पहला और दूसरा इसमें सही है। Scheme has been launch to sensitize people about the about the importance of daughter and forest conservation. A plant sapling along with a kit will be provided to be parent of the birth of a girl child. तो ऑप्शन ए जो है वो सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है निम्न में से कौन कथन प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के बारे में सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए यानी कि पहला और दूसरा ये दोनों सही है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया उसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा कथन जो है अटल टनल के बारे में सही है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ऑप्शन बी यानी कि दूसरा और तीसरा दोनों इस सही है। अगले प्रश्न में पूछा गया राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षक जो है वो ग्रेड फाइव तक जो है मातृभूमि, मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने में सक्षम होंगे। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में है जो जू संक्रमण है उसके बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही होगा। इस ये जो सभी हैं ये सही है। अगले प्रश्न में पूछा गया है ई वे बिल प्रणाली के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए यानी कि ये एक और दो दोनों सही हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी यानी कि पहला और दूसरा कथन जो है इसका सही है। अगले प्रश्न में पूछा गया है निम्न में से कौन सा कथन भारतनेट परियोजना के बारे में सही है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन सी, दूसरा और तीसरा कथन जो है इसके बारे में सही है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है वनबंधु कल्याण योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आदिवासियों का कल्याण करना वनबंधु कल्याण योजना का मुख्य उद्देश्य है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है इसमें पूछा गया है भारत के कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी अधिसूचना के अनुसार किस देश को प्रत्यागामी राज्य घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है यूनाइटेड अरब अमीरात को ये घोषित किया गया है। ऑप्शन ए जो है वो सही जवाब होगा। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, इससे आगे के जो प्रश्न है प्रश्न नंबर 51 टू से लेकर 100 तक जो वो हमने पार्ट पहली वीडियो में कवर कर लिए गए हैं, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।